सात दिन पानी में उबाल कर पी लो। पुरानी से पुरानी नसों की ब्लॉकेज को भी खोल देगी ये चमत्कारी औषधि। हर दर्द की रामबाण दवा है। नसों की कमजोरी और नसों में ब्लॉकेज का इलाज है। पिंडलियों में दर्द हो, वेरिकोस वेन्स की समस्या हो या कोई भी अन्य बीमारी हो, जैसे डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल की समस्या, खून का गाढ़ा होना और दिल की बीमारियां, हर तरह की बीमारी का इलाज है। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे बीजों के बारे में बताएंगे। दोस्तों यदि आप इन बीजों को सिर्फ सात दिन पानी में उबाल कर पी लेते हैं तो दोस्तों आपको अपने शरीर में चमत्कारी बदलाव महसूस होगा। दोस्तों आपके शरीर की पुरानी से पुरानी यदि नसों में ब्लॉकेज है तो वो भी खुल जाएगी, यानी आपको कभी नसों की ब्लॉकेज की समस्या नहीं होगी। दोस्तों इस नुस्खे को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो आप नंबर देख रहे हैं उस नंबर पर कॉल करके अपने घर पर ही दवा मंगा सकते हैं और इन बीमारियों का घर बैठे ही इलाज कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपके शरीर की नसों में कमजोरी है, उसके कारण आपको किसी तरह का दर्द होता है तो दोस्तों उसका भी ये एक रामबाण इलाज है। दोस्तों आपके शरीर में कहीं भी दर्द है, यानी हर दर्द की ये एक रामबाण दवा है। हर तरह के दर्द को दूर करने का काम करती है। आपके डायबिटीज, शुगर लेवल को कंट्रोल और इस शुगर की बीमारी के जो भी कॉम्प्लिकेशन है उन सबसे आपको बचाने का काम करती है। यदि आपके शरीर में बुरे कोलेस्ट्रॉल की समस्या है तो उसको सही करने का, उसको दूर करने का काम करती है। और दोस्तों यदि आपको बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी तब आप heartblockage और इस हार्ट अटैक की समस्या से बचे रहेंगे, यानी आपके शरीर की हर तरह की ब्लॉकनेस खुल जाएगी, आपके दिल की बीमारियों का इलाज हो जाएगा। इतनी चमत्कारी दवा है ये। दोस्तों आपके शरीर के 300 बीमारियों का इलाज करेगी। 300 बीमारियां इस नुस्खे को लेने से दूर हो जाएंगी और आपको किसी भी तरह के दर्द का, घुटनों के दर्द का, जोड़ों के दर्द का या किसी भी अन्य प्रकार के दर्द का आपको जीवन में कभी सामना नहीं करना पड़ेगा, यानी इतना चमत्कारी नुस्खा है। दोस्तों यदि आपको मोटापे की समस्या है तो दोस्तों मोटापे का भी ये एक इलाज है। आपके पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघलाने का काम करता है। दोस्तों यदि आपको पेट के रोग हैं, यानी आपका पाचन तंत्र कमजोर है, आपको पेट में गैस, कब्ज या acidity की समस्या है दोस्तों, तब भी ये काढ़ा, क्योंकि आप इनको पानी में उबाल कर लेंगे तो आप इसको चाय भी बोल सकते हैं और काढ़ा भी बोल सकते हैं। दोस्तों ये काढ़ा उसका भी इलाज है और आपकी इस समस्या का भी इलाज करेगा। दोस्तों इस काढ़े को लगातार सात दिन तक लेने से आपके यूरिक एसिड की समस्या दूर हो जाएगी और आपको इस यूरिक एसिड के कारण जो जोड़ों में या घुटनों में दर्द होता है आप उससे हमेशा बच रहेंगे। ये गठिया की समस्या आपकी दूर हो जाएगी। दोस्तों आपको घुटने बदलवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये लुब्रिकेंट की समस्या का भी इलाज है। इतना चमत्कारी है नुस्खा। आपके शरीर की कैल्शियम की कमी को दूर करता है, यानी आपके शरीर को हर तरह की बीमारी से बचा कर रखता है। आपके शरीर की 300 बीमारियों का इलाज है। दोस्तों आपके खून के गाढ़ा होने की समस्या, खून की गंदगी की समस्या का भी इलाज है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस औषधि की, जिस चमत्कारी बीजों की बात कर रहे हैं वो है दोस्तों kaddukebeej. दोस्तों कद्दू के बीजों के बारे में आपने सुना होगा और कद्दू को खाया भी जरूर होगा। जब आपने कद्दू का सेवन किया होगा तो दोस्तों मुंह को चिढ़ाया जरूर होगा क्योंकि आपके घर में कद्दू बन गया। पर दोस्तों आप यकीन मानिए, आपके शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज है इन कद्दू के बीजों के पास। दोस्तों ये kaddukebeej आपके पूरे शरीर को निरोगी बना सकते हैं, आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों की लड़ने की शक्ति को बढ़ा सकते हैं, हर दर्द का इलाज कर सकते हैं, नसों में ब्लॉकेज को खोल सकते हैं। दोस्तों मोटापे का इलाज कर सकते हैं, पाचन तंत्र को मजबूत कर सकते हैं, यानी आपके पूरे शरीर को निरोगी बना सकते हैं, आपके शरीर को 300 तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं। दोस्तों अब जानते हैं कि आपने इनका सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक मुट्ठी ताजा कद्दू के बीज लेने हैं और आपने 2 गिलास पानी आग पर उबलने के लिए रखना है। अब इसमें इन बीजों को अच्छी तरह से धोकर साफ करके इसमें डाल देना है और इनको तब तक उबालना है जब तक कि वो पानी उबल उबल कर एक गिलास न रह जाए। और जब वह पानी उबल उबल कर एक गिलास रह जाए तब आप इनको उस पानी को पी जाएं और इन बीजों को भी चबा चबा कर खा जाएं। और दोस्तों 7 दिन तक ऐसा कीजिए और फिर हमें परिणाम बताइए कि कैसे आपके शरीर की हर बीमारी किनारा कर गई आपसे, यानी कि दूर चली जाएगी और आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। आपके लाखों रुपए बच जाएंगे दोस्तों जो आप दवाइयों पर खर्च करते थे। तो दोस्तों देर किस बात की है, अभी दोस्तों आज ही इस नुस्खे का घर पर बनाकर सेवन कीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए, अपने शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।